अजमे के आजाद पार्क में सिंधी संगीत समेती रजिस्टर्स अजमे द्वारा साथ विशाल सिंधी मेले का आयुजन 23 नवंबर शाम पांच बजी आयुजित होगा जिसकी तयारया धुमधाम से के जारी है कारेकरताओं ने बताया कि इस मेले में मुख्यातीती के तोर पर वल्यूड के अभी नेता गौवर्धन असरानी शिर्कत करेंगे साथ ही अपने यात्रा पूरी करके लोटने के पश्चाथ, रास्तान की विधान सबाद्यक्स वासुदेर देवनानी के साथ, जूनियर हेमा मालनी के नाम से विख्यात, सीमा मोटवानी र सुमन खेमलानी मुख्या तीती के तोर पर शिर्कत करेंगे सुमन खेमलानी द्वारा कारेक्रम में गितों की प्रस्तूतियां दी जाएगी वही बताया कि इस कारेक्रम में सिंधी स्कूलों के छातर छातराओं द्वारा विफिन पारंपरिक वेश्पुर्शाओं से सुलसत जित होकर सांस्कृति कारेक्रमों के प्रस्तूतियां भी दी सिंदी मेले का शुभारम अजमेर के महंत सादू संतो दुआरा भवान जुलेलाल के समक्षती परजलिद करके किया जाएगा यह मेला शाम पांच बजे शुरू होगा वहीं बताया कि खाद्य सामागरियों के लिए कूपन विवस्ताई रखे गई हैं बचों के लिए जूले मिशुलक रहेंगे बार उनका अजमेर में आगमन हो रहा है इस मेले के वे विशिश्टति हैं मेले के मुख्य अत्ति राजस्तान विदान सभा के अध्यक्ष श्रीवासदेव जी देवनानी साहिब हैं इसके अलावा बंबई से जूनियर हेमा मालनी सीमा मोटानी जी भी आ रही हैं जो अपनी अधाकारी से दर्शकों का मन मोहेंगी इसके अलत्रिक अवलासनगर की मशहूर गायका सुमन खेमलानी जी भी कल हमारे सकरकर में शिर्कत करेंगी अपने घीतों से सिंदी कलामू से दर्शकों का शुर्तागणों का मन मोह लेंगी भूती विशाल आयोजन्य होने जा रहा है हमें उम्मीद है कि यह मेला एक एतिहासिक मेला होगा इसके अलावा अजमेर शहर के सिंधी स्कुलों के बच्चे डांस परफॉमस देंगे सिंधी घीस संगीत निर्तिय और अलग-अलग बच्चे विबिन वेशबूशाओं में सिंधी शहीदों, महापुडशों, संतों की वेशबूशाओं में, पारंपरिक वेशबूशाओं में अपनी प्रस्तिती देंगे सिंधी छेज होगी, मेले का शुबारंब कल शाम को पांच बजे, अजमेर शहर के सभी संतों द्वारा इष्ट देव भगवान जुलेलाल साहब की जो जगा कर किया जाएगा झाले जाएगाओं जाएगी & तकी देव पांच मेंआ अपने यारा-ऌिया सेवशाब का शमाम कल शेकी सामक में नाम क्रते स्दावशाओं चेकी लगवारा का शेया आएवाना तक हुआचाओंगरं अपने शेजमे जाच लटाः जाएगे झाल झाल